साथियों, ये परिवारबादी लोग कुछ खेत्रों को अपना सामराज्य समझते हैं। ये सोचते हैं कि जो कहेंगे जनता वही करेगी। लेकिन इन लोगों को आज तीसरे चरण में उत्सा के साथ मतदान कर रही उत्तर पदेश की जनता कह रही है। आएगी तो बाजपाही, आएंगे तो योगी ही। इन गोर परिवारबादियों की सरकार में संगीन अपरादों के आरोपी और माफिया मंत्री मंडल का हिस्सा थे। तब माफिया ही सरकार चलाते थे, प्रशासन को भी सीधा आदेश देते थे, न खाता न वही जो माफिया और गुंडे कहेंगे वही सही। ऐसी स्थिती में गरीब की, दलीत की, बंचीत पिछडे की सुनवाई कैसे होती? रास्ते में तो छोड़िये, गरों के बीतर भी ये मन चले बहन बेटियों को परेशान करते थे। दंगा, कर्फियो, फिरोती, इससे व्यापारियों, कारोबारियों का जीवन 2400 गंटे संकट में रहता था, भाजपा सरकार इस अंधेर गर्दी से यूपी को बहार निकाल कर लाई है। जिस यूपी की छबी, इन लोगों ने ऐसी बना दी थी, कि हाँ, कुछ बदल नहीं सकता। उस यूपी में, योगी जी की सरकार ने कानून व्यवस्ता को सुधार कर दिखाया है। इसलिए यूपी पूरी ताकत से कह रहा है, जो सुरक्षा लाए हैं, हम उनको लाएंगे। जो सुरक्षा लाए हैं, हम उनको लाएंगे। जो सम्मान लाए हैं, हम उनको लाएंगे।